असलाम आलेकूम नाजरीन, हमारा मौजूब खाऊं या ना खाऊं ये कहानी एक दिहाती शक्स से मन्सूब है एक शक्स ने एक दिहाती आदमी को देखा कि वो 60 साल से ज्यादा उमर होने के बावजूद खूब तंदिरुस्त और सरगरम दिखाई देता था तो उसने पूछा, आमकी सहथ का रास क्या है? तो दिहाती ने जवाब दिया, मेरे मन में जब भी ऐसा आया है कि खाऊं या ना खाऊं, तो मैंने हमेशा ना खाने को तरजी दिया है ये बात जो एक दिहाती अनबर ने बताई यही बात सुकुराद ने इन लफजों में कही थी इस वक्त ना खाओ जब तक तुम भूग से बेताब ना हो जाओ गजा ही में इनसान की ताकत है मगर ये भी एक वाकिया है कि गजा ही आदमी की सारी बिमारियों की जड़ है गलत खुराद या नाकिस खुराद जितनी मज़र है इतनी ही मज़र ये बात भी है कि आदमी भूग के बगएर खाए या ज़रूरत से ज़्यादा अपने पेट को भरे सहत का रास एक लफज में सिर्फ ये है सहत खुराद मौतदल मिगदार में है अगर आदमी सिर्फ इस एक असूल को पूरी तरह पकड़ ले तो इसको जिन्दगी भर डॉक्टर के जरूरत नहीं होगी